अगर आप साइंस स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए क्योंकि ये आपके बहुत सारे प्री कंसीव नोशंस यानी कि फंडे हिलाने वाला है। तो आज से आठ साल पहले तकरीबन 2014 में नेचर ने एक स्टडी पब्लिश की जिसमें उन्होंने 1900 सन 1900 यानी कि 1900 से लेकर 2014 तक कौन कौन से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं तो उनमें कितने साइटेशंस आए हैं उसके हिसाब से उन्होंने एक रैंकिंग बनाई और टॉप 100 लिस्ट जारी की। दोस्तों, मेरा नाम है प्रियंक और आप देख रहे हैं Being Scientist चैनल में आपका स्वागत है। अब जिन लोगों को साइटेशन नहीं पता उन्हें मैं बता दूं कि जब भी एक मैन्यूस्क्रिप्ट लिखी जाती है, रिसर्च रिव्यू कोई भी मैन्यूस्क्रिप्ट, तो हमेशा वो रेफ़र कर रही होती है पिछले किसी डिस्कवरी को या इन्वेंशन को, क्योंकि उसी के बिहाफ पे उसी की फाउंडेशन बना के एक नई डिस्कवरी या नई इन्वेंशन की जा रही होती है। तो बेसिकली इस तरह से साइटेशन आता है और ये साइटेशन आपको रफली ये भी बता रहा होता है कि उस पर्टिकुलर रिसर्चर की अपने फील्ड के अंदर कितनी इंपॉर्टेंस है या उसके काम को कितना लुकअप किया जा रहा है। इस साइटेशन का इंपॉर्टेंस आप इससे भी समझ सकते हो कि अगर आप मान लीजिए इंडिया से यूएस में माइग्रेट करते हैं तो वहाँ पे आपको परमानेंट रेजिडेंटशिप यानी कि पीआर या सिटीजनशिप मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि आपने जो अपने जर्नी के अंदर जो रिसर्च आर्टिकल या रिव्यू आर्टिकल जो भी पब्लिश किए हैं उनमें कितने साइटेशन आ रहे हैं। तो अब इस स्टडी से जुड़े हुए कुछ मैं आपको फैक्ट्स बता रहा हूँ और कुछ एनालिसिस दे रहा हूँ और जो भी बात मैं आपको बता रहा हूँ वो सारी बातों का लिंक आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप फर्दर पढ़ना चाहते हैं तो बेशक जाके पढ़ सकते हैं। So the first thing first, चूँकि मैं इंडिया से बिलोंग करता हूँ तो मेरा मेजरली इंटरेस्ट ये था देखने में कि ऐसे कितने Scientist हैं, यानी कि ऐसे कितने उसमें कॉरस्पॉन्डिंग ऑथर या मिडल ऑथर या फर्स्ट ऑथर हैं जो कि उस टॉप हंड्रेड लिस्ट के अंदर अपना नाम दर्ज कराते हैं। आप गेस कर सकते हैं कितने होंगे? एक, दो, पाँच, दस, बीस, नहीं, ज़ीरो।
जब जीरो दिया मेरे भारत ने।
लेकिन अगर हम बात करेंगे कि हम पेपर कितने पब्लिश करते हैं तो वर्ल्ड के अंदर हम थर्ड रैंक पे आते हैं पेपर पब्लिश करने के अंदर, जो कि अगेन ये बताता है कि हमारी बेसिकली जो आर्टिकल या हम जो भी पब्लिश करते हैं उसको इंटरनेशनली कितने लोग साइट कर रहे हैं या कितना इंपॉर्टेंस दे रहे हैं या हमारे काम को कितना लुकअप कर रहे हैं। ये कुछ ऐसे हो गया कि जैसे एक आदमी जो नीचे की तरफ एस्केलेटर आ रहा हो उसके ऊपर की तरफ भागने की कोशिश करे तो दूर से देख के आदमी को लगेगा कि कितनी मेहनत की जा रही है, लेकिन एक्चुअल में जो है वो सिर्फ मेहनत ही की जा रही है लेकिन कोई प्रोग्रेस नहीं है। और इस तरह का सिनेरियो क्यों है, अगर आपको ये समझना है तो इसके ऊपर मैंने अपने पिछले वीडियो में बात की है, आप जाके देख सकते हैं। अब एक फाइन आर्ग्यूमेंट ये भी हो सकता है कि चूंकि उसके अंदर 1900 से स्टडीज़ ली गई है 2014 तक की, तो हम बेसिकली इंडिपेंडेंस हमें 47 में मिली है, लेकिन वो भी मैंने चेक किया और जो ज़्यादातर जो बेसिकली जितनी भी टॉप 100 साइटेशंस में जो भी आ रहे हैं वो मोस्टली 1947 के बाद के ही हैं।
सेकेंड थिंग, आप सोच रहे होंगे कि जो भी टॉप फंडामेंटल डिस्कवरीज हुई हैं, जैसे कि डीएनए double helix हो गया या फिर radioactivity हो गया या फिर कोडॉन की डिस्कवरी हो गया, तो ऐसी बहुत सारी डिस्कवरीज आपके दिमाग में आ रही होगी जो टॉप 100 साइटेड आर्टिकल में आती होगी। पर आप बिल्कुल यहाँ पे गलत होंगे क्योंकि ज़्यादातर जो उसके अंदर वहाँ पे आ रही है वो 40% बिलोंग करती है सिर्फ और सिर्फ बायोलॉजी लैब टेक्निक के ऊपर जो है। उनमें से तकरीबन 62% ऐसे हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ बायोलॉजी फील्ड से बिलोंग करती है। जो उस 100 की लिस्ट में से भी जो टॉप 5 आर्टिकल हैं वो टॉप 5 आर्टिकल सिर्फ और सिर्फ बायोलॉजी लैब टेक्निक के हैं। जो टॉप 10 लिस्ट को भी अगर हम ले लें तो उसके अंदर भी 8 सिर्फ और सिर्फ बायोलॉजी फील्ड से बिलोंग करते हैं और 2 जो हैं सिर्फ फिजिकल केमिस्ट्री फील्ड से बिलोंग करते हैं। और जब मैं ये लिस्ट देख रहा था तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि शायद रामाचंद्रन प्लॉट का भी कहीं पे नाम आए। उनकी जो है उन्होंने भी एक बहुत अच्छा टूल बनाया था जो काफ़ी टाइम पहले मतलब 1960s में बनाया हुआ, आज भी काम आता है, बट अनफॉर्चुनेटली वो नाम नहीं था। और रामचंद्रन जी के बारे में आप जानना चाहते हैं तो यहाँ पे मैंने इस वीडियो पे आप जाके देख सकते हैं, आपको उनके बारे में बहुत कुछ जानने समझने को मिलेगा। शायद आपके दिमाग में आ रहा हो कि इतना बड़ा सेगमेंट यानी 62% तकरीबन का सेगमेंट सिर्फ बायोलॉजी फील्ड से बिलोंग कर रहा है, लेकिन फिजिक्स, केमिस्ट्री या मैथ्स से नहीं, जो कि other field, fields of science हैं। तो उसका रीज़न बताया जाता है कि एक तो हमारे पास में जो जर्नल्स हैं वो भी बायोलॉजी के सबसे ज़्यादा हैं, तो उसी में सबसे ज़्यादा पब्लिश हो रही होती है studies, and at the same time biology वाले जो लोग हैं वो एक दूसरे को फ्रिक्वेंटली साइट कर रहे होते हैं as compare to other streams of the science. तो इस वजह से हमारा साइटेशंस सबसे ज़्यादा उन टॉप परसेंटाइल में आता है। और ये, ये भी बताता है कि क्या वजह है जिसकी वजह से जो भी बायोलॉजिकल या क्लिनिकल जर्नल्स होते हैं उनके इम्पैक्ट फैक्टर हमेशा हाई होते हैं as compare to some core journal जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री या मैथ की फील्ड से बिलोंग करते हैं। और बहुत सारे रिसर्चर्स का ऐसा मानना है कि फंडामेंटल डिस्कवरी इसी वजह से इस लिस्ट में शामिल नहीं है क्योंकि ज़्यादातर वो डिस्कवरी जो है या तो बहुत ही ऑब्वियस हो जाती है, सबको पता हो जाता है, तो उसको बार-बार रेफर करने की ज़रूरत नहीं होती, या फिर वो एक टेक्स्ट बुक का पार्ट बन जाती है जो कि अगेन उसको रेफर करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर कोई कर भी रहा होगा तो वो उस बुक को रेफर कर रहा होगा या उस रिव्यू आर्टिकल को रेफर कर रहा होगा, ना कि उस ओरिजिनल डिस्कवरी को। और ये बात एविडेंट भी हो जाती है जब हम गूगल स्कॉलर की लिस्ट देखते हैं जिसके अंदर ज़्यादातर बुक्स का जो है वहाँ पे जिक्र है जब साइटेशन की बात आती है, क्योंकि उनकी अपनी एक अलग टॉप 100 की लिस्ट है। थर्ड थिंग, आप शायद सोच रहे हो कि इतने ज़्यादा अगर किसी को साइटेशन मिले हैं तो वो नेचुरली बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कवरी या इन्वेंशन रही होगी, तो उनमें बहुत सारे nobel prize भी छुपे हुए होंगे। लेकिन यहाँ पे भी आप बिल्कुल गलत होंगे। सिर्फ और सिर्फ दो ऐसी जो इन्वेंशन है जिसको उसमें से nobel prize मिला है, एक था सेंगर का मेथड जिससे कि डीएनए सीक्वेंस किया जा सकता है, और दूसरा था पीसीआर जिससे कि एक तरह से डीएनए को बहुत सारा एम्पलीफाई किया जा सकता है, polymerase chain reaction. Fourth thing, जो थॉमस रूटर ने जो web of science से जितनी भी लिस्ट निकाली थी वो तकरीबन 5 करोड़ 80 लाख आर्टिकल्स की थी। उन 5 करोड़ 80 लाख में से उन्होंने टॉप 100 की लिस्ट निकाली है जो कि कम्प्लीटली आउटलायर है। इसमें से खास तौर से टॉप 5 जो हैं वो तो कुछ ज़्यादा ही आउटलायर है, वो तो बाकी की जो बच गए हैं बॉटम 95 उनको भी जो है वो एक तरह से आउटलायर कर रहे हैं। लेकिन एनीवे anyway, जो टॉप हंड्रेड हैं वो इतने ज़्यादा आउटलायर हैं कि जस्ट फॉर एन एनालॉजी अगर आप मान लीजिए उन पाँच करोड़ अस्सी लाख आर्टिकल्स की ढेरी बना के और वो बिल्कुल छः किलोमीटर ऊंचा एक माउंटेन बना देते हैं तो उसके पीक का सिर्फ वन सेंटीमीटर जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा होता है टॉप हंड्रेड आर्टिकल्स को। और उसके अंदर भी तकरीबन सिर्फ पंद्रह हज़ार पेपर ही हैं जिसके अंदर साइटेशंस एक तरह से वन थाउजेंड के तकरीबन उससे ऊपर आए हैं। और वो अगर फिर से एनालॉजी में बात की जाए तो वो सिर्फ डेढ़ मीटर है उस सिक्स किलोमीटर के माउंटेन का। एंड क्वाइट इंटरेस्टिंगली वो जो हाफ ऑफ द आर्टिकल यानी पाँच करोड़ अस्सी लाख बट्टा दो वो आप करेंगे तो उतने आर्टिकल वो हैं जिनमें साइटेशन हार्डली एक पड़ा है। इससे हमें ये समझने को मिलता है कि जो इम्पैक्ट फैक्टर की कैलकुलेशन जो साइटेशन के बेसिस पे होती है वो कितनी ज़्यादा एक तरह से आउटलायर के बेसिस पे है और उसका कोई भी एक तरह से रियल इम्पोर्टेंस नहीं है किसी रिसर्च आर्टिकल या रिव्यू आर्टिकल को पब्लिश करते वक्त। लेकिन आज की तारीख में आज भी कहीं पे भी जो रिक्रूटमेंट होती है मोस्ट ऑफ द प्लेसेस पे वो इम्पैक्ट फैक्टर के बेसिस पे डिज़ाइन होती है और अगर लो इम्पैक्ट फैक्टर में है तो
पहली फुर्सत में निकल, कोई जरूरत नहीं हिंदुस्तान को तेरी।
और इसी इम्पैक्ट फैक्टर की बेसलेसनेस को मैंने बात की है अपने एक पिछले वीडियो में, आप उसे जाके डिटेल में समझ सकते हैं। Now the next thing is कि अगर आपके उस आर्टिकल को उस टॉप हंड्रेड की लिस्ट में शुमार होना है तो उसको आज की तारीख में हो सकता है कम से कम तेरह हज़ार साइटेशन चाहिएंगे, विच इज़ रियली ह्यूज, क्योंकि एक Scientist को कई बार पूरा पूरा करियर लग जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी उसके पूरे करियर में इतने citations out of all the publish papers नहीं आ पाते, पहली चीज़। और उसके अलावा ये वैसे भी हमें जो है हमने अभी अभी बात की कि हज़ार से ऊपर साइटेशन पाना भी कितनी बड़ी बात होती है, वो भी एक तरह से टॉप परसेंटाइल में आने के लिए। तो यहाँ पे तो हज़ार नहीं बल्कि आपको तेरह हज़ार तक पहुँचना है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ टॉप हंड्रेड आर्टिकल्स के अंदर कि उनमें क्या-क्या पब्लिश हुआ है, पर मैं मेनली यहाँ पे बायोलॉजी पे ही स्टिक करूँगा क्योंकि एक तो सबसे ज़्यादा उसी फील्ड में जो है वो पेपर वहाँ पे हैं जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, और दूसरा मेरी खुद की अंडरस्टैंडिंग भी ज़्यादा उसी के लिए है तो मैं आपको बता सकता हूँ। तो सबसे पहले टॉप फाइव की बात करते हैं और वो सारे के सारे बायोकेमिस्ट्री फील्ड से बिलोंग करते हैं। तो सबसे पहला जो मेथड है वो folin lowry method है, जो कि प्रोटीन कॉन्सेंट्रेशन डिटरमाइन करने के लिए यूज़ में होता है, जो कि हो सकता है आपने अपने बैचलर्स में भी इस्तेमाल किया होगा और आज भी क्या मालूम आप करते होंगे। और इसी folin lowry method के ऊपर तीन लाख से भी ऊपर साइटेशंस हैं, जो कि अगेन एक तरह से आउटलायर है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया। और जो लाउरी हैं वो कहते हैं कि मुझे आज भी ये बात समझ नहीं आती कि कैसे इस पेपर को इतना अच्छा मतलब रिस्पॉन्स मिला, क्योंकि मेर, मेरा ये one of the finest papers नहीं है। और जब मैं भी इसे रिलेट करता हूँ अपने वीडियोस के लिए तो मुझे भी ऐसा लगता है कि ऐसे बहुत सारे मेरे वीडियोस हैं जिन पे लाखों में व्यूज़ हैं, लेकिन वो मेरे one of the finest creations नहीं हैं, लेकिन उस पर फिर भी लोग अभी भी देख रहे हैं और उसको काफ़ी जो है रिस्पॉन्स मिला है, लेकिन जो मेरी नज़र में बहुत अच्छे से उनको मतलब उतना रिस्पॉन्स नहीं मिला। तो it is really subject to what people are actually looking for. Second is S D S page, जो कि मॉलिक्यूलर वेट के बेसिस पे आप सेपरेट कर सकते हैं प्रोटीन को। थर्ड इज अगेन जो है वापस से प्रोटीन कॉन्सेंट्रेशन मेजर करने का टूल है जिसका नाम है ब्रेडफोर्ड मेथड, जो हो सकता है आप इस्तेमाल करते होंगे।
Fourth is DNA sequencing method by Sanger and fifth is जो कि आरएनए आइसोलेशन का मेथड है, जो कि बहुत ही ट्राइजोल बेस्ड मेथड जो है वो उसी का एक तरह से इंस्पिरेशन है। नंबर ट्वेल्व एंड फोर्टीन पे है ब्लास्ट, जो कि आपको किसी भी तरह का जब हमें कोई भी अलाइनमेंट करना होता है जीन के बीच में, तो हम वहाँ पे डीएनए के बीच में, तो हम वहाँ पे जाके कर रहे होते हैं। नंबर दस और नंबर अट्ठाईस पे है Clustal W and Clustal X, जो कि अगेन जीन एनालिसिस का, डीएनए एनालिसिस का एक टूल है, जो कि अगेन हम फ्रिक्वेंटली इस्तेमाल करते हैं। नंबर ट्वेंटी पे है फाइलोजेनेटिक ट्री बनाने का मेथड और नंबर फोर्टी वन पे है फाइलोजेनेटिक ट्री के अंदर स्टेटिस्टिक्स लगाने का मेथड, जिससे कि आप एग्जैक्टली सही तरह से उसको एनालिसिस भी कर सकें उस फाइलोजेनेटिक ट्री से। नंबर फोर्टीन पे है क्रिस्टलोग्राफी का टूल शेल्क्स, जो कि आज भी इस्तेमाल लिया जाता है जब भी प्रोटीन क्रिस्टलाइजेशन की बात होती है, और इसके बहुत सारे वेरिएंट भी जो हैं क्रिस्टलोग्राफी के बहुत सारे ऑलरेडी पब्लिश हो चुके हैं, एडवांस लेवल के सॉफ्टवेयर आ चुके हैं जब वो पब्लिश किया था उसके मुकाबले। सो ओवरऑल बात सिर्फ ये है कि अगर आपको साइटेशंस पाने हैं, वो बोले आपको यूएस में सिटीजनशिप चाहिए, पीआर चाहिए, या फिर आपको कहीं पे अप्लाई करते वक्त इंपॉर्टेंस बताने के लिए चाहिए, जिस भी चीज़ के लिए चाहिए, तो focus on the methods, developing the novel methods, specially the method जो कि लोग उसे इन जनरल वे में यूज़ करना चाहेंगे। That is the key to get the citations. और जब भी हम मेथड डेवलप करते हैं तो अगेन चूंकि ये ट्रांसलेशनल साइंस का पार्ट है, और अगर आपने मेथड अच्छा डेवलप किया है तो हु नोज कि आप जो है इससे you can build the business out of it. So आज के लिए इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी। जय विज्ञान।